मेडिकल नॉलेज और मेडिकल प्रैक्टिस का सफ़र हमेशा बदलता रहता है जिन दवाईयों से आप इलाज करते हैं उपशार करते हैं हो सकता है कि वो बेन हो जाती हैं कुछ नई दवाईया आ जाती है और दोस्तों स्वास्त विवाग एक ऐसा छेतरे जहां पर बदलाव ह होते ही रहते हैं और मेरी पूरी कोशिश रही है दोस्तों कि आपको अप्टू डेट रख सकूँ मेडिकल साइंस को दोरा कि वह उसमें क्या निरंतर विकास हो रहा है और यह मैं करता रहता हूं और दोस्तों मैंने पूर में एक बुक जनर्र प्रैक्टिस गाइड कर रिव मात्र बुक नहीं है यह एक क्रांतिकारी बदलाव है मेडिकल साइंस में जो लोग जनर्र प्रैक्टिस करते हैं ग्रामी डेरिया में उनके लिए बहुत ही अच्छा हैंड बुक है दोस्तों जानते हैं इसके बारे में डीटियल में कि इस बुक में आपको क्या-क्या मिलने है आए देखते हैं इस बुक में और क्या-क्या है तो पहली बात तो यह है दोस्तों कि यह अल्टिमेट एडिसन में इसके पुराने एडिसन से कई गुना ज्यादा बीमारियों को कवर किया गया है दूसरी बात यह है कि इस अप्टू डेट एडिसन में उपचार पद्दि इस होती है उसमें कई रोग ऐसे होते हैं जिनमें similar लक्षण आते हैं आदमी बीमारी पकार नहीं पाता है कि यह बीमारी में इस बीमारी में भी लक्षण है इस बीमारी में भी लक्षण है तो बड़ा difficult हो जाता है तो इसमें proper diagnosis के लिए पूरा एक chapter दिया गया है कि आप हर व्यक्ति बुक को नहीं पड़ सकता, आप सफर में हैं कहीं पर भी हैं आप बुक को कैरी करके नहीं चल सकते, तो आप जब इस बुक को लेंगे, तो आपको जनरल प्रैक्टिस गाइड का एक मोबाइल एप आप इंस्टॉल कर सकते हैं, और उसका जो मेंबर्शिप का जो फी बीटमेंट्स, बीमारियां, सारी बीडियो के माध्याम से आपको देखने की मिलती हैं, अंत में यह कहना चाहूंगों दोस्तों की जो जनरल प्रैक्टिस गाइड हो दोस्तों, ग्रामीन चिकिस्षिकों के लिए कॉंपिटेंट बनाने में बहुत बड़ा हत्यार हो सकता है इसमें डीटेल्स में, हिंदी में, कलरफुल आपको पूरा जनरल प्रैक्टिस गाइड मिलता है, जो आप डिली प्रैक्टिस कर रहा है, जिस जिस तरह का आपके बास पेशेंट आ सकता है, उनका पूरा इसमें डीटेल्स है, तो जरूर से बाय करना चाहिए हर उस आर करना चाहूंगा कि आप देखते हैं मार्केट में, बहुत सारे मेडिकल बुक्स हैं, उन बुक्स में क्या है दोस्तों, कि वो एक बार बन गए तो बन गए, वो दस साल से चले आ रहे हैं, लेकिन आप देखेंगे दोस्तों, कई लोग मन में आएगा कि यह जो जनरल प्रैक लेकिन जनरल प्रैक्टिस गाइड के अच्छी बात यह है कि लेटिस्ट एडिसन आता रहता है, अप टू डेटेड रहते हैं, ताकि आप नई पद्धिती से आप इलाज कर सकें, इनके अप टू डेट लेटिस्ट बर्जन जो भी बर्जन आये हैं, इनको लाने का मतलब य यह कि आपको नई से नई टेक्निक्स आपको मिल सकें, नया ट्रीटमेंट्स आपको मिल सकें, नई नई दवाईयां आपको जानने के मिल सकें, ठीक है, चाहें तो यह एक बुक बना के फ्री हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, हो सकता है कि इसके अलाबा भी भविश्य में क्योंकि यह आपको up to date रखने में help करती है बुक को खरेदने के लिए दोस्तों आप फिलिपकाट Amazon से आप पर्चस कर सकते हैं लेकिन मैं आपको recommend it करूंगो दोस्तों इनकी official website से आप इसको buy करें ताकि आपको जो mobile app का membership जल से जल मिल सके अगर आप इसे फिलिपकाट से order करते हैं तो बहाँ पर जो return period का policy है उसके खतम होने के बाद ही आपको mobile app का membership मिलता है जो कि बहुत important है और इन सब का link आपको description में मिल जाएगा ठीक है तो जरूर से हर एक RMP डॉक्टर को इसको ले लेना चाहिए और last and final यही दोस्तों वीडिय वाने मात्रम